चिराग पास्वान ने कहा है कि मोधी के रहते भर में आरक्षन को मजबूत किया गया है और देखे इस पे ज़्यादा हमको टिपा टिपनी नहीं करना है चिराग पास्वान जी तो खुदी कहते थे कि भाई जो संपन दलित है उसको आरक्षन वापस लोटा देना चाहिए और मोधी जी ने जो चिराग पास्वान के साथ जो किया है उनके पिता जी की मूर्ती को फिकवाया उनको घड को खाली करवाया उनके पाटी को तुड़वाया उनके पाटी का जो सिंबल बंगला था उसको चीनने का काम किया उनके घर में चाचा भतीजे में लड़ाई लगवाई फिर भी जो है चिराग पास्वान जी मोधी जी के हनुमान बने हुए और कोई भी खुदगर्ज आधविय अगर होता तो मोधी जी के साथ नहीं रहता है लेकिन पताने चिराग पास्वान जी के अपनी सोच है स्वतंत रहें साथ वह रहने के लिए लेकिन आरक्शन के बारे में चिराग पास्वान जी को थोड़ी सी भी जनकारी नहीं है और नहीं आरेसेस के बारे में उनको इतिहास की जनकारी है थोड़ा आरेसेस के बारे में जनकारी प्राप्त कर लेनी चाहिए और जनकारी उनको तभी प्राप्ती हो सकती है जब अपने पिता जी का राम विलाज जी जो हम सबों के नेता थी उनके भाशनों को वो सुने उनका भाशन जो है राम बिलाज पासवान जी का छिराक पासवान जी पहले सुने समझे उनके पिता जी ने कई बार ये बात कहीं कि बीजेपी आरेक्षेट को सबाब करना चाहता है दंगाई पाटी है इसके कारण उन्होंने केंद्र मंत्री बंडल से स्तीफा भी दिया तो ये सब लोग जानते हैं लेकिन चिराग पासवान जी बिचाने नादान है है ना वो इधर उधर कोई भटका देता तो भटक जाते हैं पोड़ी जानकारी ले करके बात करनी चाहिए खत्रा है यह थार्थ है सच्चाहिए लान बंद करके ढौका नहीं नहीं रहता चाहिए कि homem कड़के दो आखया कोल ओके देखना चाहिए कि भाजपा के नेता श्रांठेस केडिदे भाड़ बार इस बात को कह रहा है चार सो पार लाओ और हम सर्विधान को बदलेंगे लेकिन विजय चोधरी कह रहे हैं कि जो रामकेपाल यादर है वो ऐसे उमिदवार है कि लोगों को चिंटा कौन से हो रही है विजय चोधरी किसके बारे में क्या कहता है हम सब की लग्ठे का लिए आप जनता है ना मालिक है मालिक ते करी के सब्सक्राइब करता हूं भी आपस में लर रहे हैं तो सब्सक्राइब रहे हैं तो मुल्च छोड़के भागा भागना पर रहा है